मैं हमारे उजस्वी प्रदेश अध्यक्ष विजेंद्र गुपता जी का मन की गहराईयों से धन्यवाद करना चाहूंगा कि जो वक्तव्य उन्होंने आज आपके सामने रखा वो वक्तव्य अपने आप में ही एक बहुत बड़ा मकाम था जिस ओज के साथ और जिस जस्वे के साथ उन्होंने विश्यों को सामईग विश्यों के आपके सामने रखा उनके बोलने के पश्चात कुछ सेश नहीं रह जाता किन्तु फिर भी आदेश हुआ है इसलिए कहना है समसे पहले इससे पहले कि कुछ बोला जाए मैं चाहूंगा कि जो सुसजित पंक्ति बद्ध तरीके से अनुशासित तरीके से जो कारकरता सम्मिलन हो रहा है यह बहुत बढ़िया है इसके लिए जोरदार ताली मंडल के अध्यक्ष जिनके अध्यक्ष अता में हो रहा है वैसे अनियस अबरवाल जी के लिए जोरदार ताली पुना हो जाए जिस जिल्ले में ये कारकर्म हो रहा है उस जिल्ले के जुलार अध्यक्ष राजीव बबर जी के लिए एक जोरदा थालीग मंज पर मौझनले के मार्ग दर्शक इरकителя मॅनिय जन्यश मुखी जी प्रदेश योगी प्रक्रेश मंचिय दुखी दैसे जीर्ष Ooh आज दोगता मुख्य वकथा हैं आप सभी को बहुत बहुत नमश्कार आज भारते राजनीती की क्या स्थिती है इस पर कहने के लिए कहा गया है रखुकुल रीत सदा चली आए प्राण जाए पर वचन न जाए ऐसा हिंदुस्तान है जहां एक ही नियम धराव राज के समय क्रश्ट राज के समय कि कुछ भी हो जाए प्राण चले जाए मगर वचन न जाए वचन का माहिम्य था इस देश में किन्तु दुक है वचन को रखन के लिए वचन बद्धता को परखने के लिए एक 75 वर्ष की बूढ़े के जान की आहूती लेने की शायद अश्चिकतान पड़िये अन्ना हजारे आज मौत के मूँपर पड़े और केवल इसलिये पड़े हैं क्योंकि संसद ने उन्हें कुछ वचन दिया था पर आज वो घ राम नहीं अब ऐसा कोई कृष्ण सेस नहीं जो एक बूढ़े के जान को बचाने के लिए वचन रख सके इस से बुरा क्या हो सकता है क्या चाहिए अन्ना को कुछ नहीं चाहिए 20-25 साल बाद इस संसार में भी नहीं होगा कोई बच्चा नहीं उसका कोई घर नहीं कोई संस किसके लिए लड़ रहा है हिंदूस्ता के लिए लड़ रहा है परदानवंद्री बनने के लिए लग रहा है वो। और सनसद के सामने रखा जिसने सारे मर्यातां का उलंग्ण करते हुए एक मजबूर लोपाउ है साविच की यापने आप अन्ना लड़ रहे के मजबूर लोकपाल के लिए भाजपा कटिपधि की मजबूर लोकपाल आएगा तो संसद में समर्थन करेगी किन्तू कांग्रिस ने देश को क्या दिया दिख ध्रमन दिया है तिशा भ्रमट कर दिया है और एक मजबूर लोकपाल घुटना टेकता हुआ लोकपाल संसद में रखा है किंतु मैं घन्य मानता हूँ अपने आपको कि मैं गैसे पार्टी का सदस्य हूँ जिस पार्टी के केंद्र ने कृत्व में इतनी चार है इतनी हिम्मत है कि उन्होंने कल संसत को जखजोर के रख दिया और इस कानून को पारिक होने से तो नहीं रोता किंतु इसे संसदिय दर्जा नहीं दिया पारिक तो हो गया किंतु संसदिय दर्जा लोखपाल को नहीं मिल पाया है आज राज्यसभा में सिशे पर चर्चा चल रही है और हमें पता है कि कांग्रस हतकंड़ों को अपनाते हुए हो सकता है विल्कुफ पारिक भी कर ले किन्तु ध्यान रहे समरसेश युद्ध सेश है समरसेश है नहीं पाप का भागी केवल व्याग्र जो चुप है इतिहास समय लिखेगा उनका दी इतिहास जो ब्रस्तचार कर रहे हैं और जो अत्याचार कर रहे हैं केवल वहीं पिसे जाएंगे यह सत्य नहीं है किन्तु जो चुप है जो युद्ध रत नहीं हो रहे हैं समय उनका भी इतिहास लिखेगा यह जो सपा है जो बसपा है जो अन्याय के खिलाफ कर वकाउट कर गई बजाए इसके कि वो हमारे समर्थन में वोट करती कांग्रेस की विर्थ्व वोट करती वो वकाउट कर गई जिसके कारण अंततह यह बिलपारी तो हो गया तो सपा और बसपा सोचती है वो बच गई नहीं वची नहीं वची वो क्योंकि समय उनका भी दिहास लिखेगा जट्यचार के साथ खड़े हुए नजर आते हैं किन्तु चुप हैं देश के राजमीति की मिशन और क्या कहूं। अटल जी की कभीता कहता हूं उसमें सब कुछ छभा हुआ हुआ आज भैख आता हूँ मैं गीत नहीं गाता हूँ मैं गीत नहीं गाता हूँ मैं गीत नहीं गाता हूँ आज आम आजमी की ये स्थिति है कि आम आजमी आज गीत नहीं गा सकता बविता नहीं पड़ सकता है क्योंकि बेनकाब हुए चेहरे हैं, किसके चेहरे बेनकाब हुए मंत्रियों के चेहरे, सरकार के चेहरे बेनकाब हो गए दाग बड़े गहरे हैं, एक-एक मंत्री आकंठ, कंठ तक फ्रस्ताचार ने डुबा हुआ है आज भै खाता हूँ मैं च्वाम आदमी है वो भै खाता हूँ गीत नहीं गाता हूँ मैं गीत नहीं गाता हूँ मैं मुझे में गीत गाने की शमता नहीं एक लाग शीहत्तर हजार करो मैं तो कहता हूँ इससे पहले मैं कहीं भाशन दे रहा था मैंने कहा कांगरेस के राज्ज के समय बड़े सारे स्केम और भुटाये हुए बहुत बुराई है इसमें किन्टु बुराई में भी अठशाई देखो बुछ अठाई आदि है तो लोगों ने पूझा अठाई क्या है भाई साब मैंने कहा एक अच्छा ही है भारत का गड़त सुधर गया बड़े बड़े गड़त क्या पैदा हो गए क्योंकि एक लाख चीएतर हजार करोड में कितने सुनने हैं इससे पहले कोई नहीं बता सकता था